hello friend, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल Rashid ki business idea. Masarwa Pashu Mandi से हमने दो गाय परचेज़ की है और उन दोनों गाय का डिटेल देंगे कि कितने में परचेज़ की हमने और बच्चा कौन सा है, क्या मिल्किंग कैपेसिटी है, लाइव मिल्किंग करके भी दिखाएंगे आपको। तो वीडियो को लास्ट तक देखते रहें और चैनल पर अगर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और साथ ही बेल आइकन की घंटी को भी ज़रूर दबा लें। धार वगैरह देखा जा रहा है, धार की काफ़ी अच्छी गाय है, बहुत पसंद आई मुझे ये गाय। तो हम लोगों ने ये गाय को संडे के दिन ख़रीदा था, जो कि आगे वीडियो देखा, संडे के दिन का वीडियो आपको दिखाया मैंने। और ये वीडियो जो, जो देख पा रहे हैं आप, ये हम लोग लाइव अभी आपको दिखा रहे हैं मिल्किंग इस गाय का, जो कि आज शनिवार का दिन है और शनिवार के दिन का ये वीडियो सुबह के टाइम का मिल्किंग रिकॉर्ड कर रहा हूँ। तो कितना मिल्क ये निकालेगी वो भी बताएंगे और कितने में परचेज़ किया इस गाय को वो भी डिटेल आप लोगों को दूंगा। और दूसरी जो गाय है उसका भी इसी वीडियो में डिटेल जानने को मिलेगा। वैसे ये गाय दांत में मिल चुकी है और मिल्किंग आगे मैं दिखाऊंगा कि कितना इसने मिल्क निकाला है। अगर प्राइस की बात करें तो इस गाय को मात्र हम लोगों ने नाइन्टी थाउजेंड में परचेज़ किया है। नाइनटीन थाउजेंड यानी उन्नीस हज़ार रुपया में ये गाय को हम लोगों ने परचेज़ किया है। और दूसरा चीज़ कि इसमें एक वीक पॉइंट भी है, जो कि आगे मैं मेंशन करूंगा इस वीडियो में कि इसके अंदर क्या वीक पॉइंट है। और इतनी सस्ते दामों पर ये गाय जो मुझे मिली है, यही एक सबसे बड़ी वजह है, वरना ये गाय लगभग मेरे हिसाब से आज के डेट में जो मंडियों में रेट है, कम से कम ये गाय छब्बीस से सत्ताईस हज़ार रुपया की सेल होती, अगर ये इसके अंदर जो वीक पॉइंट है वो नहीं होता तो। तो बने रहें वीडियो में। मिल्किंग इसका फाइनली किया जा चुका है और बच्चे के लिए भी दूध छोड़ना है, जो कि बच्चा भी काफ़ी बढ़िया है। बछड़ा बच्चा है इसके नीचे, जो कि बच्चा देख सकते हैं, बछड़ा बच्चा है इसके नीचे और बच्चा काफ़ी बढ़िया है। मात्र ये गाय जब हमने परचेज़ किया था तो दो दिन की ब्याई भी थी, लगभग अभी इस बच्चे का एज सात दिन कह सकते हैं, सात दिन का बच्चा हो चुका है, छः दिन का, और मिल्क छोड़ दिया है। लगभग थनों में डेढ़ लीटर के आसपास दूध मेरे अनुमान से है और होना भी चाहिए, क्योंकि हम लोग भी गाय का मिल्किंग करते हैं तो एक अंदाज़ हो जाता है कि कितना मिल्क है बचा हुआ। और यहाँ पर जो दूध निकाला हमने वो देख सकते हैं, लगभग ये दूध साढ़े पाँच लीटर के आसपास है और डेढ़ लीटर बच्चे के लिए मैंने दूध छोड़ा है। तो सात लीटर मिल्किंग कैपेसिटी वाली गाय उन्नीस हज़ार रुपया में मैंने मंडी से परचेज़ किया है, वो भी Masarwa Pashu Mandi से। तो खैर दूसरी गाय का डिटेल दे दूं, फिर उसका वीक पॉइंट भी बताएंगे आपको। सुनने के लिए बिल्कुल बने रहें, वीडियो को लास्ट तक देखते रहें। दूसरी गाय ये, जो कि ये भी गाय दांत में मिल चुकी है और साहिवाल क्रॉस ब्रीड की गाय ये भी है। तो ये जो गाय है अभी दोनों टाइम का इसके नीचे जो मिल्क तैयार है वो साढ़े पाँच लीटर मिल्क निकाल रही है ये गाय। और ये भी गाय ताज़ा भी आई हुई है, लगभग जैसा कि जो इस गाय के फर्स्ट ऑनर थे उनका कहना था कि इस गाय को भी चार दिन बच्चा देकर हुआ है और आज हमारे पास आकर भी लगभग इसे पाँच दिन हो चुका है। तो आठ नौ दिन की ब्याई भी ये भी गाय है और ये एंगल से भी थोड़ा सा दिखाना चाहेंगे। इस गाय को हम लोगों ने सेवनटीन थाउजेंड में परचेज़ किया है। सत्रह हज़ार रुपया में इस गाय को हम लोगों ने परचेज़ किया है। काफ़ी शानदार गाय, जो कि इस रेट में आज के डेट में साढ़े पाँच लीटर मिल्किंग कैपेसिटी वाली गाय मिलना मेरे हिसाब से मुश्किल है, लेकिन नामुमकिन नहीं है, मिल जाती है, थोड़ा सा कोशिश और मेहनत करना पड़ता है। दूसरा, ये जो गाय फर्स्ट वाली मैंने बताया कि इस गाय के अंदर में एक दिक्कत थी, वो दिक्कत यह है कि ये गाय तीन बांट की है, तीन थनों से दूध निकलता है इसके और एक थन इसका ख़राब है। यही वजह है कि ये गाय हम लोगों को मात्र उन्नीस हज़ार रुपये में मिली है, वरना आज के मंडियों में इस गाय का रेट छब्बीस से सत्ताईस हज़ार रुपया होना ही था और उससे कम में ये गाय नहीं बिकती। जैसा कि गाय का बॉडी स्ट्रक्चर देख सकते हैं और काफ़ी अच्छी मिल्किंग में भी है, बहुत शांत स्वभाव की है। और दूसरा, इन दोनों गायों के बच्चे को एक बार और दिखाऊंगा, जो कि ये लाल वाली गाय का बच्चा, यहाँ पर ये ब्लैक एंड वाइट बच्चा देख पा रहे हैं, जो कि मेल बच्चा है, बछड़ा बच्चा है इसके नीचे, और काफ़ी खूबसूरत बच्चा देख पा रहे हैं। और दूसरा ये जो कि फर्स्ट वाली गाय का, जिसका एक थन ख़राब है, उस गाय का ये बच्चा है, जो कि साहिवाल से सीमन का बच्चा है, देख सकते हैं, काफ़ी खूबसूरत ये भी। और बछड़ी होता तो सोने पे सुहागा होता।
बछड़ा है तो भी मुझे कोई आपत्ति नहीं है और इसका बढ़िया से ख्याल रखा जा रहा है।
तो दोनों गाय के बारे में ज़रूर मुझे कमेंट करके बताएं कि हमने जो गाय परचेज़ की है वो ठीक प्राइस में ख़रीदा या फिर महंगे रेटों में हमने ख़रीदा है। मेरे हिसाब से काफ़ी अच्छे रेट में मैंने परचेज़ की है, लेकिन आप लोग अपना राय ज़रूर दें। और वीडियो को पूरा देखने के लिए आपका दिल से मैं धन्यवाद करना चाहता हूं और वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कर।